नमस्कार everyone, welcome back, you are watching Gnostic. तो आज हम करेंगे चैप्टर थ्री का पार्ट टू, और पार्ट टू में चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा आज, ठीक है। इसके बाद जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कुछ हैं या प्रैक्टिस क्वेश्चन वो देखेंगे अगली वीडियो में, ठीक है। फिर हम चलेंगे चैप्टर फोर पे। तो आज का ओवरव्यू क्या है, आज हम कवर करेंगे bronze craft, other metal crafts, leather products, ठीक है, फुटवेयर जितने भी हैं, Wooden Work, जितने भी Types of Toys हैं वो देखेंगे, ठीक है। टॉयज़ का ओवरऑल कॉन्टेक्स्ट देखेंगे, मार्केट कैप क्या है, जो भी है, ठीक है। Stoneware, FLOOR DESIGNS और Other Famous Handicrafts in India. इसके बाद चैप्टर हो जाएगा कंप्लीट। तो चलते हैं अपने पहले टॉपिक पे, Bronze Crafts देखते हैं पहले। इंट्रो, एंशिएंट टाइम में metal were used for spears, ठीक है, एरो, भाले वगैरह हंट के लिए, more than they were used for art. तो बेसिकली पहले वो हंटिंग के लिए, पेट पूजा पहले, फिर काम बाद में, तो यही था यहाँ पे भी। Yet metal casting has been useful for craftsmanship for more than five thousand years, ठीक है। One of the oldest art form is of bronze work, ठीक है, as evident by the bronze statue of dancing girl जो मिली कहाँ पे थी, मोहनजोदारो में, ठीक है, which has dated around पैंतीस सौ से तीन हज़ार बी सी। तो ये हम देख चुके हैं पहले, ठीक है। We know that the earliest non ferrous metals used by man were copper. जो नॉन फेरस है पहले उसमें से क्या था, कॉपर यूज हुआ है पहले, and tin, and these two were mix to form bronze, और इन दोनों को मिला के बनता है ब्रॉन्ज, ठीक है। The earliest literary evidence about different method of casting bronze can be found in the Matsya Purana. तो डिफरेंट मेथड्स ऑफ ब्रॉन्ज ये कहाँ मिले हमें, मत्स्य पुराना में। और मत्स्य क्या था, this is Lord Vishnu ji का अवतार, ठीक है। Later text Rasa Ratnakara also mention about metal purity और डिस्टिलेशन ऑफ जिंक। तो रसा रत्नाकारा क्या है, ये डिस्क्राइब करता है method of, method for metal extraction, ठीक है, जैसे गोल्ड, सिल्वर, टिन, कॉपर, तो ये है।
Among the bronze craft producing area जो कि है Uttar Pradesh, takes precedence as it has major centre like Etawah, Sitapur, Varanasi और मुरादाबाद, ठीक है। They produce decorative items like flower pot, images of gods and goddesses. They also famous for producing ritualistic objects like Tamrapatra, ठीक है। तम्रापत्रा मतलब कॉपर प्लेट, ठीक है। और कंचानंतल एंड पंचपत्रा, ठीक है। पंचपत्रा कुछ नहीं, कॉपर का वेसल होता है, ठीक है। तो पूजा के लिए यूज होता है घर में या टेंपल में। और ये नॉर्मली बनता है किससे, ब्रास, कॉपर और सिल्वर, ठीक है। आगे चलते हैं। Another major centre is Tamil Nadu, ठीक है, which focuses on producing beautiful ancient statues resembling the art form from Pallava, Chola, Pandya और Nayaka period. Presently important center of brass work across India are, ठीक है, जो कि है Ganja Tandava, this is Shiva dancing in the Tandav position, Kerala, ठीक है। जब हम नटराज देखा था तो हमने पूरा डिस्क्रिप्शन देखा था उनका, ठीक है। Right hand, left hand, right leg, left leg, ठीक है, ये सब हमने डिस्क्राइब पहले देखा था। आप रिकॉल नहीं कर पा रहे हो तो आप रिवाइज कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, rare Jain imagery and icons reflect the need of ancient Jain pilgrimage centre in Karnataka, ठीक है। Dokra casting used for ornaments made of brass, ठीक है, उड़ीसा और वेस्ट बंगाल में ये। पहलदार लैंप्स कॉपर और ब्राउन्स की ब्रास की बनी है ये lamp in different style and shapes, Jaipur और parts of Uttar Pradesh. Pembarthi craft exquisite sheet metal जो कि ब्रास से है, आर्ट टू एडॉन चैरियट और टेम्पल्स, ये है तेलंगाना। अब चलते हैं अपने अदर Metal Crafts पे, ठीक है। There are various types of metal casting that can be achieved in iron, copper or bell metal etcetera. Creating ornamentation on metal using techniques like engraving, embossing and damascening makes these crafts unique. देखो एम्बॉसिंग का मतलब होता है अपना मार्क छोड़ना सरफेस पे, ठीक है, जैसे कोई पेपर है, कोई लेदर है, ठीक है, उस पर अपना मार्क या कोई डिज़ाइन बना देना।
ठीक है। और डेमसैनिंग का मतलब होता है कि कोई ऑर्नामेंट जो कि क्या है, जैसे आयरन और या स्टील है, उसमें वेविंग पैटर्न या कोई डिज़ाइन बनाना विद इनलेड वर्क, ठीक है, ऑफ प्रीशियस मेटल्स का। तो ये बेसिकली वही है क्राफ्ट के तौर पे। आगे चलते हैं। One of the most famous techniques is the Marori work of Rajasthan. तो जो मरोरी वर्क है वो फेमस है, which uses metal to create etching on the base metal and filling the gap with black lark या लैक, ठीक है। तो ये है मरोरी वर्क ऑफ राजस्थान, ठीक है। Most of the major craft use technique like embossing और repoussé that create a raised design in relief. Repoussé भी वही है, मैलिएबल कोई मेटल होता है उसको शेप देते हैं बाय हैमरिंग, और उसके बाद जैसे भी डिज़ाइन, डिज़ाइन उसमें चाहिए होता है वो उसमें ऐड हो जाता है, ठीक है, जिस पे भी बना रहे हैं। और the other craft use the technique of engraving which is created by scratching and cutting line in into the other metal. Most of the metal work is used for making pots pan like badla, which are semi-circular or rounded pots made in Marwar region of Rajasthan by using zinc. ठीक है, सिंपल है। Other major work on metal is done in Moradabad, which perfect the technique of barik kaam, that is delicate work. They use the Nakashi style or the engraving style to create pots. तो तरकाशी वर्क फ्रॉम राजस्थान ये भी देख लो आप, ठीक है। Another amazing technique is used for using fine copper or brass wire to create pattern in finely chiseled grooves in the metallic base. This technique is called Tarkashi, that is in Rajasthan. तो मैच द फॉलोइंग में आ जाएगा, ठीक है, तो आपको पता ही है कैसे क्वेश्चन फ्रेम होंगे। Rajasthani artist have also perfected the technique of Koftgari और damascening that involves inlaying in light metal on a dark side, ठीक है। Artist in Jaipur and Alwar usually make it, ठीक है। Other varieties of famous metal craft in India are given, ठीक है। तो बेसिकली आपको नाम और जो प्लेस है वो देखनी है। जीआई टैग करंट अफेयर्स में से कर लेना कवर, ठीक है, पिछले डेढ़ साल के, ठीक है, मैक्सिमम डेढ़ साल के, मिनिमम एक साल का, ठीक है, जब भी आपका एग्ज़ाम है। तो मेटल का नेम देखते हैं, ठीक है। बिदरी क्राफ्ट कर्नाटका से है, मैं इसको रीड कर देता हूँ। Black and alloy of zinc and copper is inlaid in thin sheet of silver to make item like hookahs, vases, earrings, showpiece item etcetera, which also have a good export market. Next है अपना अरनमुला कनादी, ये मेटल का मिरर है from Kerala. Being a rare piece of craft, it is handmade metal alloy mirror made in Aranmula, a small town in Kerala. The alloy is polished for several days to get mirror's reflective surface. ठीक है, नेक्स्ट है अपना Nithur Peti jewellery box from Kerala. Unique antique handicraft made normally using rosewood and brass curios. It has intricate pattern which are inspired by the temple architecture and traditional art form of Kerala. Next है चांदी तरकशी, that is silver filigree, Orissa से है। Alloy of 90% and more pure silver is used. Technique such as granulation, snow glazing and casting are used innovatively to make ornaments. Next है अपना स्वामी मल्लाई ब्रॉन्ज आइकन, तो तमिलनाडु से है ये। Swami Malai is a traditional site where this craft is practice since Chola period. Idol of bronze and panchaloha, ठीक है, copper, brass, silver, lead, silver और गोल्ड, तो पाँच हो गई है, ठीक है। तो पंचालोहा, कॉपर, ब्रास, लेड, सिल्वर और gold, made for religious purpose. ठीक है, अब चलते हैं अपने Leather Products पे। Leather Products, the art of leather tanning, जानवरों की खाल निकाल के बनता है लेदर, ठीक है, is known to have existed since 3000 BC, क्योंकि जानवर को मार देते थे पहले तो उसका मांस ही तो खाते थे, तो स्किन का क्या करते थे, क्लोथिंग बना ली, ठीक है, चटाई के तौर पे बिछाने के लिए थोड़ा वार्म मिले, ठीक है, उस सेंस में यूज़ कर लिया, ठीक है। तो although the few first few animals those skin were tanned were tigers और deers, the most popular animal for the skinning became camel. तो कैमल बन गया पॉपुलर, और पहले कौन से थे, टाइगर और deers. It is said that in the ancient period the rishis और the wise man dwelling in the forest, जो रहते थे जंगलों में संत हमारे, यूज्ड एनिमल स्किन एज मैट्स, ठीक है, तो बिछाने के लिए ताकि गर्माहट मिले। Even though leather was used in Mughal period, the Degenerative nature of leather makes it's difficult for us to find material evidence for it, क्योंकि पेरिशेबल है, ठीक है, तो जल्दी ख़राब हो जाता है, तो वो बचा नहीं, ठीक है। Currently leather is mostly used to make footwear, bags, wallet etcetera. The biggest market of leather is in Rajasthan, where camel leather is used to make bags of various shapes and size. Apart from this, Jaipur, Jodhpur famous for mojaris, ठीक है, which are specified type of leather footwear. Another major center is Uttar Pradesh, जो कि है उत्तर प्रदेश में कहाँ पर, कानपुर में basically, whose economy is sustained to a large level on leather and tanned product, ठीक है। Maharashtra is also famous for Kolhapuri chappal. तो अभी बहुत सारे हम स्टेट्स और देखेंगे कि जहाँ पे एक पर्टिकुलर, अ, फुटवेयर फेमस है, वो आगे आएगा, ठीक है। तो कोल्हापुरी चप्पल हो गया। Apart from these, Chennai, Kolkata are also major centre for leather bags and footwear. Punjabi juttis are also famous as they use applique technique on the footwear that makes them very beautiful. Another major techniques of art on leather is practice in Bikaner called Manoti art. और जो भी आर्ट का नाम है, ठीक है, जैसे बीकानेर में मनोती है, पंजाब में जुत्ती है, तो ये वैसे तो सिंपल है, बट जो जो डिफ़िकल्ट है वो एग्ज़ाम में आ सकता है, ठीक है। मनोती आ सकता है, पता नहीं है क्या है, ठीक है, जूती तो पता है सबको। तो आगे चलते हैं। Which involves decorating articles with camel skin. The this Manoti art is also called Usta art, ठीक है, derive from Persian word that is ustad और मास्टर, ठीक है। तो वेरियस Regional Footwear देख लेते हैं इंडिया में कहाँ कहाँ पर है, ठीक है। तो इमेज भी देखते रहना ताकि आप इस पर रेफरेंस के लिए मैं लाया हूँ, ताकि आप पहचान लो कौन सी, ठीक है, जूती अगली बार आप अगर शॉपिंग करने जाओ तो। तो कोंगलन, कोंगलन स्टिच्ड बूट कहाँ से है, वेस्ट बंगाल, ठीक है। Made in the northern part of West Bengal, these boots have thick leather sole, high layered sides made from either leather और थिक क्लॉथ। नेक्स्ट है अपनी पाबू स्टिच्ड बूट जम्मू कश्मीर, ठीक है। Traditionally, traditional colourful knee length boots from Ladakh region.
तो कोल्हापुरी चप्पल I am sure ये सबको ही पता होगा। तो ये कर्नाटका और महाराष्ट्र से रिलेटेड है। Handicrafted pure leather ethnic footwear mainly produce in Kolhapur region of Maharashtra and some parts of Karnataka. Katki chappal ये उड़ीसा से एथनिक लेदर फुटवेयर, ठीक है। तो आजकल कपड़े की भी आ रही है, ठीक है, ताकि हर मार्केट सेगमेंट को केटर कर रखा है। लेदर की थोड़ी एक्सपेंसिव होती है, कपड़े की थोड़ी रीजनेबल होती है, ठीक है। तिला जूती, तो तिला जूती देख लो ये है, ठीक है, इसमें कार्विंग भी कर रखी है। ट्रेडिशनल फुटवेयर है पंजाब से, inspired from Indian Rajputana. It is traditionally made by a leather, made up of leather with extensive embroidery, जो कि यहाँ पे करी है, यूजिंग गोल्ड और सिल्वर थ्रेड, ठीक है। नेक्स्ट है अपनी मोजरी फुटवेयर, ये राजस्थान से है, ठीक है। तो मोजरी बेसिकली लेदर है, लेदर वेयर है, ठीक है, ये है। Traditionally it is made by artisans mostly using tanned leather mostly, ठीक है। तो आजकल ये कपड़े की भी है, ठीक है, तो ये थोड़ी एक्सपेंसिव होगी, ये थोड़ी रीजनेबल होगी, या फिर डिपेंडिंग अपॉन कितनी उसमें मेहनत लगी है, ठीक है। अगर ये सिल्वर या गोल्ड की है तो ऑब्वियसली, ठीक है। आगे चलते हैं। मुल्तानी खूसा, तो this is from Rajasthan and Punjab, it is made, तो ये पैर हैं, ठीक है, डिज़ाइन है। अब चलते हैं Wooden Work पे। तो India has large forest cover and wood is one of the major product derive from these resources. तो फॉरेस्ट से पता ही है कितनी सारी लकड़ियाँ भी मिलती हैं, ठीक है, उससे बहुत सारी चीज़ें बनती हैं including paper. One of the biggest commodities made from wood is furniture. We find different kinds of exquisitely carved wood work furniture in sheesham wood, pine wood, ठीक है। One of the largest center for making wood furniture is Kashmir, where, where this art form is flourished since 11th century. They use, Kashmir में क्या यूज़ होता है, वॉलनट, ठीक, इसमें कभी दीमक ही लगता है, बहुत स्ट्रांग होता है, अब तो मिलना बहुत ही मुश्किल है, ठीक है, क्योंकि डिमांड इतनी हाई है और ये थोड़ा एक्सपेंसिव भी होता है। Deodar wood extensively. Kashmiri artist are also adept at making wooden houses, house boats, owing to the cold and wet climate that is prevalent there. तो वो जो कश्मीरी हैं अपने, वो वुडन हाउस और, अ, हाउस बोट भी बनाते हैं, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे बहुत ठंड होती है। Some of the most exquisite, exquisite मतलब होता है बहुत बढ़िया, ठीक है, extraordinary, outstanding wood work, uh, are the Kashmiri lattice work such as आचेदार और खत्मबंद और अजली पिंजरा, ठीक है, तो ये कश्मीरी के लैटिस वर्क है।
आगे चलते हैं। Another major center is Gujarat, where wooden lattice work is used on the wooden or on the wooden doors or windows. Moreover, most of the hilly area that have access to abundant wood excel at carving techniques. तो जहाँ पे भी वुड वगैरह है वहाँ पे कार्विंग बड़ी अच्छी होती है। For example in Himachal town like Bharmour और छतराही, ठीक, excel at wood carving technique like the Nagbel, Khutri Phool, Jali Dori use in temples. ठीक है, other major centre in India for wood work are, तो ये देख लेते हैं। कर्नाटका में sandalwood, sandalwood, sandalwood making of various carved wood item. ठीक है, आंध्र प्रदेश में रक्त चंदन, टिपिकली रेड सैंडन, सैंडलवुड, तो रक्त मतलब रे-, खून होता है रक्त, और चंदन पता ही है आपको, तो रेड सैंडलवुड कार्व डॉल और फिगरीन्स बनते हैं इससे। केरला में टीक वुड है used to make Tharavad house that are famous for their deep brown colour and intricate wood work. Nagaland में Kumisang wood, local wood found in most part of north east states, noteworthy for huge log drums. Rajasthan में Rohida wood use to make decorative item like sindoor boxes और टर्न्ड बाउल्स। रत्नागिरी महाराष्ट्र में है Pandora wood, lacquered imitation fruits. ठीक है, अब चलते हैं अदर फेमस वुड क्राफ्ट में। तो पहला देख लो आप, Nirmal painting made on wood, तो ये लकड़ी पे बनाई गई है पेंटिंग, निर्मल पेंटिंग। ठीक है, तेलंगाना से आई है। खश्ता करी वुड कार्विंग, तो ये है गोवा से आई है। ठीक है, household product wood carving is also visible in churches, temples, houses etcetera. ठीक है, संतालम सैंडलवुड कार्विंग कर्नाटका में है ये, ये देख लो आप। It is mainly use to manufacture idols and product relating to religious purpose. Next है अपनी खत्मबंद वुड क्राफ्ट, जम्मू कश्मीर से है ये। ठीक है, ये सीलिंग है, ये भी सीलिंग की डिज़ाइन है। The wood piece are joined with the help of three different types of joint which form the basic technique of Khatamband. This use design originated from the geometrical tessellating pattern और इस्लामिक ट्रेडिशन। नेक्स्ट है अपना सिक्की ग्रास क्राफ्ट, ये बिहार से है। ठीक है, it is use to make ornaments, boxes और container to store rice, grains, lentils, तो ये सब।
ठीक है, नेक्स्ट है अपना शीतल पट्टी ग्रास मैट, तो ये असम से है। ठीक है, तो शीतल मीन्स कूल, पट्टी मीन्स मैट्स, और ग्रीन पत्ती दाई और long stemmed knotless motra reeds are used as raw material to make this mat. ठीक है, तो नेक्स्ट है अपनी खुंडा बैम्बू स्टाफ, ठीक है, लाठी जैसे कह लो आप कॉमन टर्म में, तो ये पंजाब से है, तो आपने देखा होगा ये मोल्ड होती है। ठीक है, it is used as a essential part of Bhangra dance. These iron tipped stave serve the purpose of walking aid और can also be use as a weapon. तो नेक्स्ट चलें, इससे पहले आपको एक और चीज़ बताना ध्यान से निकल गया, ये जो ख़त्म बंद है ना, इसको, इसको भी कहते हैं आर्ट ऑफ मेकिंग सीलिंग। ठीक है, तो बस ये बताना रह गया था। अब आगे चलते हैं अपना खवाद मोबाइल श्राइन राजस्थान से पोर्टेबल श्राइन है, हैज़ मल्टीपल फोल्डिंग डोर्स, जैसा कि आप देख सकते हो मल्टीपल फोल्डिंग डोर्स हैं। ठीक है, each of which is painted with representation of epic और मिथ्स ऑफ हिंदू माइथोलॉजीज। ठीक है, तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग है ये, और कितना सुंदर है। तो ये कुछ और भी हैं, ठीक है, आप देख लो। तो आगे चलते हैं, चौकसी, ठीक है, चौकसी तो टेबल्स, तो ये सिक्किम से है। It's a type of Tibetan small wooden foldable portable table carved with customary Buddhist sign such as lotus, mandalas और फिश। ठीक है, आपको थोड़ा जूम करके दिखाते हैं, आगे चलते हैं। ठीक है, ये भी है। नेक्स्ट है अपना लिखाई वुड कार्विंग, उत्तराखंड की है ये। ठीक है, तो ये बेसिकली क्या है, उत्तराखंड से। The border of the wooden door are adorned with Tibetan motif like three flower trefoil जिसे कहते हैं, arch and dragons. Sometime it has fourteen row of carving like swan, parrot, lotus, creepers etcetera. आगे चलते हैं, संखेड़ा फर्नीचर गुजरात। ठीक है, it is made hundred percent seasoned teak wood, abstract design and floral painting are drawn on wooden furniture with bright shades of gold, silver, maroon, green, vermilion और ब्राउन।
ठीक है, तो ये कुछ और है, आगे चलते हैं। अपनी walnut wood carving Jammu Kashmir, ठीक है। तो this traditional carving technique is characterized by high relief and undercut style of carving to elaborate design. The best quality walnut wood is obtained from Shopian और अनंतनाग, ठीक है। आगे चलते हैं। नेक्स्ट है अपनी पीठापुर प्रिंटिंग ब्लॉक गुजरात से। This craft is preserved by artisans from Prajapati और Gajjar families. These blocks are used for printing on garments by manufacturer. तो, तो जो ब्लॉक हैं, जो ये बना रहे हैं ब्लॉक, ये प्रिंटिंग के काम आता है किसमें, गारमेंट्स में, बाय मैन्युफैक्चरर, ठीक है। कुछ और भी देख लो, ठीक है, आगे चलते हैं। अब देखते हैं Various Types of Toys, ठीक है। अब देखते हैं Various Types of Toys. तो toy making is as much an art as it a flourishing business. तो ये आर्ट भी है और, और बिजनेस भी है। द फर्स्ट एविडेंस हमने देखा था टॉय कार्ट का कहाँ पे, हड़प्पन में, हड़प्पा सिविलाइजेशन में। कंटिन्यू जाता है वो अर्ली हिस्टोरिक पीरियड तक। Toy carts of copper, bronze, terracotta were found in several archaeological site belonging to Harappan period like Alamgirpur, Amkheri, Kalibangan, Lothal, ठीक है। Similar cart model were found in early historic site like Atranjikhera और Nagarjunakonda, Sambhar, Sonapur, Ujjain, Brahmapuri. In the ancient and medieval period, toy were made of different types of material like clay, paper, uh, papier, papier mache और painted और lacquered wood. Beautiful dolls were made of redwood, for example Tirupati doll, which are prevalent in Andhra Pradesh. ठीक है। Rajasthan is famous for dolls, stuffed toys made of colorful clothes. Assam, traditional toys made out of peat or Indian cork. Southern Indian states specialize in making toys out of different types of wood. Mysore में, चन्नापटना कर्नाटका में special toys made of lacquered wood. आगे देखते हैं तो special toys made of lacquered wood are also substitute for crafts as they are so exquisite. In Kondapalli situated in Andhra, local soft wood known as ponki is used to make a very popular toy called Ambari Hatti. ठीक है, तो ये तो इंट्रो था, अभी फेमस देखते हैं। ठीक है, तो बेसिकली क्या है कि आपको थोड़ा ग्लोबल और इंडियन पर्सपेक्टिव दे देता हूँ, ठीक है। तो जो अपना पूरा वर्ल्ड का मार्केट है ना, वो अराउंड 183 बिलियन यूएस डॉलर का है, ठीक है। और ये एक्सपेक्टेड है कि ये 326 बिलियन यूएस डॉलर पहुँच जाएगा 2032 में, ठीक है। हमारे इंडिया का क्या है, इंडिया का आया हमारा 1.6 बिलियन, ठीक है, अभी प्रेजेंट 2023 में। और हम एम कर रहे हैं, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एम कर रही है इसको पहुँचाने के लिए 2 से 3 billion US dollar by 2025-26, ठीक है। तो जब 2 से 3 बिलियन का ले जाने का है तो कुछ स्टेप्स तो लिए होंगे, क्योंकि बेसिकली हमारा ना 70% जो भी इंपोर्ट होता है ना टॉयज़, वो चाइना से होता है, ठीक है। तभी हमारे प्रधानमंत्री ने बोला था वोकल फॉर लोकल, आत्मनिर्भर भारत, ठीक है। तो हमने क्या कर रखा है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने क्या कर रखा है कि ताकि बूस्ट हो domestic production of India, they raise custom duty, ठीक है। कस्टम ड्यूटी क्यों लगाते हैं? ताकि लोकल इंडस्ट्री, बिजनेस और इकोनॉमी को बचाया जा सके, ठीक है। तो उसको 20% से कर दिया था 60% 2022 में, 2020 में, 2022 में नहीं, 2020 में 20 से 60% कर दिया था कस्टम ड्यूटी। बट उसको 2000 फरवरी, अभी की न्यूज़ है ये, फरवरी 1 में 2023 में 60 से कर दिया 70%, ठीक है। तो कस्टम ड्यूटी अब इंपोर्ट करोगे टॉय, ठीक है, फुटवेयर, इनमें कितना है, 70% है कस्टम ड्यूटी। और एक्सटेंडेड पीएलआई स्कीम भी कर दी है, ठीक है। तो ये था अपना पूरा प्रेजेंट का इंट्रो। तो अब चलते हैं आगे, अब देखते हैं famous variety of toys in India. तो चन्नापटना टॉय, ये कहाँ की है? कर्नाटका की है, traditionally made from ivory wood, ठीक है। नेक्स्ट है अपनी Kondapalli Bommalu toys, this is from Andhra Pradesh, made using soft wood. The wooden piece is heated to make it moisture free, ठीक है। Subsequently different parts of the toy are carved separately and then they are glued together. Example है अंबारी हट्टी, ठीक है। नेक्स्ट है अपना किन्हल या फिर Kinnal toys from Karnataka, unique wood wooden craft flourish under the royal patronage of Vijayanagara empire.
अब देखते हैं Stoneware, ठीक है। Following the tropical और geographical situation of India, it is realize that stone masonry और crafting is one of the most popular art in India. In the ancient period, to create exquisite monuments, the artisans needed skills in carving and sculpting. The best example of stonework can be seen in southern Indian town. Artisans used a range of stone to create their masterpiece, like the soft brittle sandstone to patchy red stone to hard granite. ठीक है, तो Stoneware से याद आया, देखो बेसिकली ना अभी अभी का प्रेजेंट का एग्जांपल दें, जो अभी राम टेंपल बन रहा है अयोध्या में, तो उसमें मेटल वर्क को इग्नोर करा है, मेटल वर्क यूज़ नहीं करा है, जैसे आयरन, ठीक है, स्टोन यूज़ करा है। क्यों? The durable durability of stone is much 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 longer than the iron. Iron की शेल्फ लाइफ होती है अराउंड 94 ईयर्स, ठीक है, और स्टोन की could be a thousand years और मोर, ठीक है। तो ये था थोड़ा कॉन्टेक्स्ट, आगे चलते हैं। The task was to create lifelike structure that resemble natural posture exhibited by people. ठीक है, The evidence of the sculpture and the architectural facade can be seen from monument dated to the modern period. The best example would be the rock cut cave in Ajanta Ellora, the erotic sculpture of Khajuraho, Buddhist carving of Sanchi and Bharhut. In the hilly area, good example can be seen from the monolithic carving of the rock cut temples at Masrur in the Kangra district of Himachal, carved in early 8th century. तो ये बेसिकली एग्जांपल है, इसमें बताया कि, कि स्टोन में क्या पीपल के जो एक्सप्रेशन है, ठीक है, एबिटेड बाय द पीपल, वो ईजियर रहते हैं। तो ये सब है, और कुछ कुछ एग्जाम्पल भी दे रहे हैं, वो आप पहले ही पढ़ रखे हैं हमने, ठीक है, आगे चलते हैं। तो ये रहा Stoneware, ठीक है, कुछ आगे चलते हैं। This trend change considerably in the Mughal period. क्यों? क्योंकि वो स्टोन से मार्बल पर चले गए थे, ठीक है। उन्होंने फोकस किया इनले वर्क पर, जो हमने पढ़ रखा है, पेट्रा डूरा, जो ताजमहल में हमने देखा था, ठीक है। ब्रिटिशर्स ने जो मेटल वर्क थे, ठीक है, वो चुरा के ले गए। They also build a lot of monuments using sandstone, ये भी देख रखा है हमने, ठीक है। Some of the grandest monuments जैसे ताजमहल, एतमादुद्दौला टॉम, जो कि वाइट मार्बल से बने हैं, ठीक है। मेन, मेन सेंटर कौन कौन से हैं? राजस्थान है, ठीक है। संगे मरमर जो कि वाइट मकराना मार्बल के बहुत फेमस है ये। अनदर झांसी है, ठीक है, उत्तर प्रदेश में। तो articles out of dark brown stone called संगे राथक, तो ये सब है। आगे चलते हैं, अब देखते हैं फ्लोर डिज़ाइन, ठीक है, सेकंड लास्ट टॉपिक अपना ये। The floor design have a universal appeal. This diverse art form cuts across regional boundaries and are seen in many states. They are often made during religious, auspicious family occasion.
Generally the design are made free hand, beginning at the center with a dot and then expanding in concentric pattern या फिर geometrical shapes of circle, square, ठीक है, triangle etcetera. It is a natural way of drawing, beginning at the center, growing larger with repetition of pattern. Natural material and color which do not stain the floor can easily be erased are generally used. ठीक है, तो therefore they are not meant to be permanent. For white color, dry white chalk और lime powder, चूना जिसे कहते हैं, पाउडर मार्बल और मिक्सचर ऑफ राइस पाउडर और लाइम इज यूज्ड। तो ये सब है। The Chowk Purna of Punjab, Uttar Pradesh, the Aipan design of Himachal adopt square, circle, triangle as a basic, basic motif. The wood chalk square जो कि है is derived from the wood chalk seat of Lakshmi, the goddesses of wealth and prosperity. They are made using auspicious festival and occasions. The Mandana of Rajasthan, Madhya Pradesh literally means man, mandan, that is decoration. The pattern again vary from square, hexagon, triangle, circle. For preparing a mandana, the ground is cleaned with cow dung, ठीक है, and on several occasions finished with crimson red, which is obtained from reti, red earth, ठीक है, मिट्टी मतलब। The Mandanas of Madhya Pradesh use a variety shapes design according to the occasion. तो मंडन ऑफ राजस्थान देख लो, ठीक है। तो आगे चलते हैं। Santhias are made in Gujarat to decorate the entrance of house on important occasion. Rangoli Maharashtra use elegant shapes, motifs like lotus on swastik, ठीक है। आगे चलते हैं अपन। The kolam design of South India are drawn to link an array of dot which vary in number, combination, form. The thin lines are drawn with powder, rice or the white powder, ठीक है, तो इसको क्रश कर देते हैं, ठीक है। Kolam design are outlined with red geru. It is also called Hase in Karnataka, Mugulu in Andhra और गोलम इन केरला।
Cosmological bodies are also drawn, especially sun, moon, mandapa columns are large floor design drawn exclusively for marriage ceremony. ठीक है, made with wet rice, rice paste. These column add sanctity to the marriage hall. In many household, space for worship in homes is sanctified every morning with a graha kolam. The Jonti of Odisha and the Aripana design of West Bengal and Assam are highly stylish. Conch shell, fish, serpents, flower, etc. are commonly used as motifs. The design are drawn on the floor with chalk powder filled with colored powder or rice paste colored with alta, that is sindoor, for red and turmeric for yellow. It is customary to place a flower before each Aripana design. ठीक है, तो Other Famous Handicrafts in India देख लेते हैं, लास्ट टॉपिक है अपना। तो हैंडीक्राफ्ट का नाम, स्टेट, डिटेल, ठीक है। Papier mache, this, this is from Jammu Kashmir और बिहार से है, ठीक है। This craft is made of paper pulp, ठीक है। इसको मैश करते हैं, मिक्स करते हैं कॉपर सल्फेट पे, राइस फ्लावर से, then moulded into a design shape. तो ये देख लो, ठीक है, बहुत सारे स्टफ्स बना रखे हैं। नेक्स्ट है अपनी गंभीरा मास्क वेस्ट बंगाल में। थीम क्या है? गॉडेस काली, काली माता, ठीक है। Chhau mask West Bengal. Chhau mask mainly used in Chhau dance. Mask consist of various mythological character like Mahishasur, Mardini और रामा सीता एटसेट्रा। थोंगजाओ पॉटरी मणिपुर, टेराकोटा से बनते हैं, ठीक है, which include pitchers, cooking vessel, plates, pottery, lids, bowl, pot, और ये मेड मोस्टली बाय वुमेन, नारी शक्ति। नेक्स्ट है अपना संजी पेपर स्टेंसिल। तो स्टेंसिल कैसे यूज़ होते हैं, जैसे इंडिया का स्टेंसिल मिलता है, ठीक है, और या फिर अल्फ़ाबेट्स का स्टेंसिल मिलता है, हिंदी का भी मिलता है। तो उसमें हम क्या बोलते हैं, उसमें ए पहले से बना होता है, ठीक है, ऐसे बना होता है, तो हम क्या करते हैं उस पर लाइन ड्रॉ ऐसे लिखते हैं ना, ताकि फिर वो ए बन जाता है प्रॉपरली, ठीक है। तो ऐसे ही ये संजी पेपर स्टेंसिल है, ये रंगोली बनाने के भी काम आता है, ठीक है। तो इसके ऊपर आप कलर डालोगे तो यहाँ पे जो जो कलर डालोगे वो वैसा वैसा प्रिंट छोड़ देगा, ठीक है। तो वही है Sanji paper cutting is ancient craft of paper stenciling. This stencil use to make rangoli pattern on wall या फिर फ्लोर में, नोन एज संजी, ठीक है।
नेक्स्ट है अपनी Bhitti Chitra, that is wall painting Rajasthan में। Mud wall painting, people decorate wall, ठीक है, to secure house from evil spirits, ठीक है। तो बुरी नज़र से बचाने के लिए सब लिखते हैं। क्यों देखो बुरी नज़र से क्यों लिखते हैं, अगर आप जैसे कोई भी भगवान की फ़ोटो लगाओगे, अपने जो गॉड जिसको भी आप मानते हो उसकी फ़ोटो लगाओगे तो पॉजिटिव एनर्जी आती है, ठीक है। या फिर कोई निशान होगा, अगर गॉड विजिबल नहीं है तो कोई चिन्ह होगा, उसको देखिए पॉजिटिव एनर्जी आती है, या हम पॉजिटिव सोचने पे मजबूर हो जाते हैं। तो वो ही है। तो जो भी, क्योंकि हर एक के मन में गुड और ईवल रहते हैं, तो बेसिकली वही है। तो ईवल स्पिरिट दूर हो जाती हैं, अच्छे थॉट्स इमर्ज होते हैं, तो वही है। आगे चलते हैं। नेक्स्ट है अपनी सुथाई स्तूको वर्क तमिलनाडु में। It is practice mainly by the craftsman from Pilamar caste in Kakam Pudur, ठीक है। नेक्स्ट ने अपनी Rambans natural fibre craft Uttarakhand से है ये, ठीक है। तो Rambans is a variety of sisal plant का है ये। The fibre is bunched, rolled, braided into toys, rope, tables, mat, bag, hat etcetera. तो ये देख लो, ठीक है। और ये उत्तराखंड की जो गवर्नमेंट है वो इनिशिएटिव ले रही है कुछ to restoring the traditional arts, ठीक है। Copperware, wood craft, woollen craft, wax, ringal, Aipan folk art और ये अपनी रमबांस नेचुरल फाइबर जो अभी पड़ा है। तो नेक्स्ट है अपना मोलेला क्ले सिरेमिक, ये कहाँ से है? राजस्थान से, ठीक है। It is a type of terracotta tiles murals, literally means baked earth, ठीक है। नेक्स्ट है अपना थीवा आर्ट वर्क राजस्थान से। तो it was invention of Nathuni Sonewala. It is use in making objects like comb, hair band, coat button, ठीक है, फोटो फ्रेम, ज्वेलरी आइटम, ये सब। गंजीफा कार्ड हमने पहले देख रखा है, प्लेइंग कार्ड्स होते हैं ये, ठीक है, पर्शियन से रिलेटेड है। तो ये कहाँ से है? Karnataka, Mysore. It is a card game which came from Persia. It is very popular during the Mughal period, ठीक है। तो आज की वीडियो ख़त्म, चैप्टर कंप्लीट हो गया है, ठीक है। अगली वीडियो में देखेंगे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन प्रीलिम्स के, प्रैक्टिस प्रीलिम्स के और फिर मेंस के, आपको पता ही है, ठीक है। अब मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।